Hello everyone, welcome to IndiaBuddy. आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल india buddy में। स्टूडेंट्स, आज बड़ी अपडेट आई है, आईसीएसई के बारे में अपडेट आई है एंड बहुत ज़्यादा पेरेंट्स ने डिमांड किया है कि online exams नहीं होना चाहिए, क्योंकि एक एग्जाम हुआ था जिसमें online exams का पूरा का पूरा सिस्टम में हिल गया। मैं पूरा आपको बताने वाला हूँ, जितने भी स्टेट वाले स्टूडेंट्स हैं, अगर आपको ऑनलाइन का कुछ भी फैसिलिटी मिल रहा है तो प्लीज़ उसको अवॉइड कीजिए। मैं बताता हूँ क्यों। लेकिन उसके पहले स्टूडेंट्स एक चीज़ को मैं डिस्कस करता हूँ। आपको पता ही होगा कि कल मैंने बोला था कि india buddy का सर्वे स्टार्ट हुआ है एंड कल से आपके बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्स आए हैं। सो प्लीज़ अगर आपने सर्वे नहीं भरा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक रखा है, प्लीज़ उसको भर लीजिए एंड जितना हो सके उतना आप शेयर कीजिए आपके पेरेंट्स को, टीचर्स को और हर वो स्टूडेंट्स या कोई भी व्यक्ति जो इनडायरेक्टली डायरेक्टली Board Exam से रिलेटेड है। ये सभी स्टेट के लिए है, सभी बोर्ड के लिए हम एक साथ करने वाले हैं। एंड इस सभी चीज़ को मैं बताता हूँ कि ट्वेंटी फिफ्थ जो आपका संडे है उसके रात के बारह बजे तक ये सर्वे ओपन रहेगा। उसके बाद इसका जो रिजल्ट रहेगा वो बहुत हाई लेवल अथॉरिटी के पास जाने वाला है। सो प्लीज स्टूडेंट, क्योंकि हम यूनिफॉर्म डिसीजन की बात करें तो आपको करना क्या है, इस सर्वे में आपको बताना कि आप स्टूडेंट हो कि पेरेंट्स हो, उसके बाद आपका नाम है वो ऑप्शनल है, आप टेंथ के हो या ट्वेल्थ से रिलेटेड हो। एंड फिर आपको चार ऑप्शन दिए जा रहे हैं, इसमें से आपको कोई एक ही चुनना है, क्योंकि बहुत लोग मुझे बोले थे कि सर ऐसा चेकबॉक्स रख लीजिए कि दो तीन नहीं, क्योंकि आपको डिसीजन तो एक ही लेना है ना, या तो आपको ऑनलाइन जाना है या तो आपको कैंसिल करना। आप ऐसे नहीं बोल सकते कि ये भी चलेगा ये भी चलेगा, तो फिर उसमें मतलब नहीं रहता। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन बोला कि Board Exam को कैंसिल कर दो एंड बच्चों को प्रमोट कर दो इंटरनल मार्किंग सिस्टम पे। दूसरा बोला गया online exams ले लीजिए एज पर शेड्यूल डेट। तीसरा बोला है कि पेपर को पोस्टपोन कर दीजिए एंड ऑफलाइन लेना जब कोविड केसेस कंट्रोल में रहेंगे। और चौथा बोला ऑफलाइन ले लीजिए एज पर जो आपका शेड्यूल डेट। लेकिन मैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो अभी तक सर्वे आया है उसके हिसाब से 89% बच्चे लोगों ने बोला है कि एग्जाम को कैंसिल होना चाहिए। सो स्टूडेंट, अगर आप चाहते हो कि एग्जाम कैंसिल हो या ऑनलाइन लिया जाए तो प्लीज़ जितना हो सके उतना आप सर्वे को फिल कीजिए, अपने पेरेंट्स को, टीचर्स को, एक भी बच्चा जो टेंथ या ट्वेल्थ से रिलेटेड है या पेरेंट्स या टीचर्स, सबको आप इन सभी चीज़ को स्प्रेड कर सकते हैं। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। आईसीएसई की न्यूज़ आई है स्टूडेंट्स, अगर आप देख सकते हैं नौ बज के सोलह मिनट की न्यूज़ है, आधा घंटा पहले। सो आईसीएसई ने भी अपने टेंथ के पेपर को कैंसिल कर दिया एंड ट्वेल्थ वाले बच्चे लोग को बोला है जैसे हर कोई लटका रहा है वैसे लटका दिया कि आपको बताया जाएगा जून में आपका फैसला लिया जाएगा। तो जो भी ट्वेल्थ के बच्चे जिनको लग रहा है उनके साथ नाइंसाफी हो रही है तो प्लीज सर्वे आप भरते जाइए। अब हम बढ़ेंगे स्टूडेंट सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पर कि तमिलनाडु के क्लास आपको मालूम होगा टेंथ का तो पेपर उनका कैंसिल कर दिया गया था एंड ट्वेल्थ के पेपर को बोला था कि डिसीजन लेंगे। सो, अब ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के बच्चे लोग बोल रहे हैं कि हमको online exams नहीं चाहिए। अब आप बोलोगे कि सर online exams कैसे, यहाँ पे online exams भी घर से ही हो रहा है, ठीक है, ऐसा भी नहीं है कि आपको किसी सेंटर पे जाना है, फिर भी स्टूडेंट्स बोल रहे हैं नहीं, क्योंकि इसका वजह क्या है मैं आपको बताता हूँ।
यहाँ पे तमिलनाडु में एक अन्ना यूनिवर्सिटी था जिसमें इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स के पेपर हुए, जो सेकेंड ईयर थर्ड ईयर के स्टूडेंट्स थे उनको बोला गया कि आपका ऑनलाइन एग्जाम होगा। और इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ ये था कि उन्होंने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इस्तेमाल किया था और बच्चे को बोला था कि आप सर तक नहीं हिला सकते, okay, prohibited from shaking their heads और any noise, having any noise और मूवमेंट इन बैकग्राउंड। सो अगर आप कहीं पे भी ऐसे बैठे हो जहाँ पे आपको थोड़ा सा भी आपका सर हिल रहा है, मतलब आप अभी होता क्या है कि कब, जब कभी भी हमको कोई चीज़ सोचनी होती है तो कभी कोई सर ऊपर उठा के सोचता है, कभी कोई नीचे, क्योंकि आपको डायरेक्ट तो ऐसा कोई भी नहीं है कि पूरे क्वेश्चंस के आंसर मालूम होगा, आप थोड़ा ना कुछ ना कुछ तो आप शेक करोगे सर, तो उसका भी आपको प्रोहिबिटेड है। सो, अब यहाँ पे होगा क्या कि हुआ क्या कि लोगों को लगा कि इतना कैसे प्रोहिबिटेड हो सकता है, लेकिन स्टूडेंट्स 4 लाख बच्चों ने पेपर दिया था, उसमें से 1.5 लाख बच्चे लोगों का रिजल्ट को विथहेल्ड कर लिया। उनको बोल दिया गया कि आप कुछ गलत कर दिया, आपने सर हिला दिया, आपके पीछे थोड़ी सी नॉइज आई थी, या आपका जो मोशन था पीछे कुछ मोशन हुआ एंड उस सभी चीज, अरे यार बच्चे घर से दे रहे तो घर में क्या हुआ, अकेले तो रहते नहीं, कुछ पेरेंट्स है या कोई ना कोई तो जाएगा आएगा, तो कुछ ना कुछ तो हल्की सी आवाज़ हो ही सकती है, और उसके लिए भी उनको प्रोहिबिट कर दिया। सो यही डिमांड है लोगों को कि अगर बोर्ड एग्जाम में आप ऐसा बैठते हो जिसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इस्तेमाल किया जाता है तो प्रॉब्लम ऐसा हो सकता है स्टूडेंट्स की आपको लगेगा कि पेपर अच्छा गया और वहाँ पर आपका रिजल्ट विदहेल्ड कर दिया जाए, ये बोल के कि आपने कॉपी कर रहे थे या माल प्रैक्टिस के चक्कर में आप पकड़े गए। सो ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है स्टूडेंट्स। आपका क्या ओपिनियन है, अगर आप online exams पे जाना चाहते हो तो प्लीज़ सर्वे में भरिए, अगर आपको कैंसिल चाहिए तो भरिए, क्योंकि बहुत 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 ज़्यादा रिस्पॉन्स आ रहे हैं students. So thank you very much for watching IndiaBuddy. जय हिंद।